दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाऊ दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ बच्चों की नाक बहुत बहती है बार बार सरदी होती है बार बार जुकाम होता है बागवट जी कहते हैं कि नाक बह रही हो सरदी बहुत हो जुकाम बहुत हो तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने गोगरत कहा गोगरत मने गाय का घी एक एक मून नाक में डाल दो बच्चों क्योंकि सर्दी जुकाम ऐसे गायग होगा जैसे गदे के सिर से सींग गाय का गी अच्छा आपको नीद नहीं आती अच्छी नीद लेनी हैं बढ़िया नीद लेनी है डीप स्लीप लेनी है रात को एक एक बून गाय का घी नाक में डालके सोजा बहुत गहरी नीद आएगे आपको खर्राटे बंद करने बहुत लोगों को खर्राटे आते हैं रात को सोते समय सोने वाला तो नहीं जानता पड़ोसी जानता है कि क्या तकलिफ होती है तो जिनको भी खर्राटे बहुत आते हैं उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूं गाय का घी एक एक मून नाक में डाल लो तीन दिन बात चौथे दिन से खर्राटे बिलकुल बंद हो जाएं इसमूत एक दम आओ दही को तावे के बरतन में रख दो पांच-छे दिन रखा रहने दो फिर हरा हरा हो जाएगा फिर उस दही को बालों में लगाओ एक गंटे के बाद बाल धो दो शीका काई से शेम्पू से नहीं शीका काई से हफ़ते में चार बार कर सकते हैं और बाल तूटना एक ही ह तूटें अच्छे रहें दुरुस्त रहें तंदुरुस्त रहें तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाय के मूत्र से बाल दो लो बहुत अच्छा कंडीशनर है नैचुरल और गैनिक कंडीशनर है गाय का मूत्र तो जैसे आप कंडीशनर यूज करते ना उसकी जगे गो मूत्र यूज़ कैसे करें गाय के मूत्र में थोड़ा पानी मिला दे न और जैसे कंडिशनर यूज़ करते हैं वैसे कर ले न और आगे बढ़ता हूँ बच्चों की पसलियां बहुत तकलिफ के स्थिती में हो बच्चों की आप कई बार महसूस करते हैं न उनको बलगम जमा हो गया कफ जमा हो गया तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूत्र पिला दो एक ही दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाएगा आपको पीना है तो आप भी पीलो आदा कप तक पी सकते हैं फिर उसके बाद मूत्र पिंड के जितने भी रोग हैं मूत्र पिंड के रोग आप सब समझते हैं किड्नी के फेलियर के और किड्नी के तकलीफ के ये सब में बहुत अच्छी दवा है गो मूत्र उप्योग करो गाये का मूत्र आदा कब किड्नी फेलियर के सब केसिस में आप उपयोग कर सकते हैं मूत्र के कोई भी रोग में उपयोग कर सकते हैं जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है गो मूत्र पीना शुरू करो खुल के आएगा पेशाब में जलन होती है गो मुत्र पीना शुरू करो जलन बन पेशाब कई बार लाल रंका आता है गो मुत्र पीना शुरू करो नॉर्मल कलर होगा मुत्र के लगबग 22-23 रोग इस अकेले गो मुत्र से ठीक होते है फिर आपको कबजियत बहुत है पेट साफ नहीं हो रहा है तीन दिन गो मुत्र पीलो आदा आदा कप चौते दिन से एकदम पेट साफ होगा एकदम पेट साफ हो फिर आपके शरीर में बीसी और रोग है वात के कफ के पित्त के आप उसमें उप्योग कर सकते हैं पित्त के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमूत्र पित्त के रोगी जब भी लें तो वो घी का उप्योग ज़ादा करें पित्त के रोगी पित्त के रोगी आप समझतें गैस बन रही है ऐसे लिए ये लोग अगर गोमूत्र पियें पित्त ठी मालिश करो आप, तो आपकी तवचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे हैं ना सब चले जाएंगे आँखों के नीचे डार्क सर्किल है रोज सुबह ऐसे ऐसे गो मूत्र लगा लिया करो, डार्क सर्किल चले जाएंगे आप खाज हो गई खुजली हो गया, एक्जीमा हो गया थोड़ा मालिश कर लो, सब खतम हो जाएगे तो ये गाय का मूत्र अद्बुत है अब इस गो मूत्र को ज्यादा आज के समय में लोगों ने उप्योग करने के लिए एक टेक्निक डवलप की है कि प्योर गो मूत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइप, कमेंट और शेयर करें और हाँ, हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूले दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक, कमेंट और शेयर करें और हाँ, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें